आज हम आपको ऐसे college के बारे में बताते हैं जिस college के चेयरमैन और सीईओ एक साउथ इंडिया के प्रोड्यूसर और एक्टर हैं। आइए उनके बारे में हम बताते हैं और इस college के बारे में पूरी डिटेल आपको हम दिखाते हैं। इस college का नाम है Sree Vidyanikethan Engineering College. ये college तिरुपति में है, आंध्र प्रदेश में। आप यहाँ पे देख सकते हैं इसका एड्रेस दिया हुआ है। ये तिरुपति चित्तूर डिस्ट्रिक्ट में है, आंध्र प्रदेश में। इस college में आपको कौन-कौन से कोर्स हैं जो ऑफ़र किए जाते हैं, इसमें आपको फ़ीस कितनी लगने वाली है और इस college के जो सीईओ हैं और चेयरमैन वो एक डायरेक्टर हैं, एक एक्टर हैं साउथ इंडिया के। आइए उनके बारे में हम आपको दिखाते हैं। आप यहाँ पे देख सकते हैं ये साउथ इंडिया के डायरेक्टर हैं, ये इस college के चेयरमैन हैं। यहाँ पे इनकी पूरी डिटेल दी हुई है, आप एक एक करके देख सकते हैं। इनका नाम है M Mohan Babu, doctor M Mohan Babu. ये प्रोड्यूसर भी हैं साउथ इंडिया के और इसमें एक और एक्टर हैं, आप यहाँ पे देख सकते हैं इन, और यहाँ पे ये सीईओ के पोस्ट पे हैं। यहाँ पे देख सकते हैं विष्णु, ये है साउथ इंडिया के एक्टर। इनका college है ये, जो साउथ इंडिया के प्रोड्यूसर भी हैं और एक्टर भी हैं। इस college के बारे में डिटेल में देखते हैं आपको इसमें कौन-कौन से कोर्स है जो ऑफ़र किए जाते हैं। यहाँ पे देख सकते हैं आपको यहाँ पे डिप्लोमा भी आपको ऑफ़र किया जाता है, बीटेक है, एमटेक है, एमसीए है और पीएचडी भी इसमें आपको ऑफ़र किया जाता है। अगर आपको डिप्लोमा इसमें करना हो तो आप किस बेस पे इसमें एडमिशन ले सकते हैं, इसकी पूरी डिटेल हम आपको दिखाते हैं। आप यहाँ पे देख सकते हैं इसके बारे में पूरी डिटेल दी हुई है। इसमें आपको पांच ब्रांच मिलता है। आप यहाँ से देख सकते हैं कि आपको किस किस ब्रांच में एडमिशन मिल सकता है डिप्लोमा के लिए। यहाँ पे ब्रांच की पूरी डिटेल दी हुई है और यहाँ पे आपको एडमिशन के बारे में भी यहाँ देख सकते हैं। इस बेसिस पे इसमें आप एडमिशन ले सकते हैं। SVEC ये Entrance Exam के बेस पे यहाँ पे आप आ सकते हैं। यहाँ से आप देख सकते हैं आपको बीटेक में कौन-कौन से ब्रांच मिलते हैं। यहाँ पे दिया हुआ है टोटल बीटेक में आपको पंद्रह ब्रांच मिलते हैं। आइए हम आपको दिखाते हैं वो कौन-कौन से ब्रांच है। यहाँ पे आप देख सकते हैं जो भी बीटेक में ब्रांच आपको मिलने वाली है, यहाँ पे उसकी पूरी डिटेल दी हुई है। कंप्यूटर साइंस में आपको कौन-कौन से ब्रांच मिलते हैं, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस है, डाटा साइंस है, वो पूरी चीज़ यहाँ पे एक एक करके आप देख सकते हैं। इसमें आपको बीटेक में कौन-कौन सी ब्रांच मिल रही है। इसके बाद यहाँ पे एडमिशन प्रोसेस भी देख सकते हैं आप, इसमें एडमिशन किस बेस पे आ सकते हैं, किस बेस पे ले सकते हैं, यहाँ पे उसकी पूरी डिटेल दी हुई है। यहाँ पे आपको दिया हुआ है किस Entrance Exam के बेस पे आप यहाँ पे आ सकते हैं, आप यहाँ पे देख सकते हैं। यहाँ पे इस college के Entrance Exam के बेस पे आ सकते हैं और आंध्र प्रदेश के Entrance Exam के बेस पे आप यहाँ पे आ सकते हैं। इस यहाँ पे आप एमटेक के लिए भी देख सकते हैं। यहाँ पे चार ब्रांच दी हुई है, एक एक करके आप देख सकते हैं इसमें कौन कौन सी ब्रांच मिलने वाली है, किस बेस पे आपको एडमिशन मिलने वाला है। यहाँ पे उसकी पूरी डिटेल दी हुई है, यहाँ पे आप एक एक करके देख सकते हैं। और इसमें जो फीस लगने वाली है आपकी, जो इसमें जो बीटेक की फ़ीस है सत्तर से अस्सी हज़ार पर ईयर की आपकी फ़ीस लगने वाली है। यहाँ पे देख सकते हैं इस college के बारे में दिया हुआ है। ये college 1996 में स्टार्ट हुआ था। यहाँ पे जो पहला बैच स्टार्ट हुआ था वो 180 स्टूडेंट के साथ स्टार्ट हुआ था। यहाँ पे उसकी पूरी डिटेल दी हुई है, आप एक एक करके देख सकते हैं। ये college JNTU Anantapuram से एफिलिएटेड है और ये एक प्राइवेट college है। यहाँ पे इसके बारे में और भी डिटेल दी हुई है। आइए हम आपको Placement के बारे में आपको दिखाते हैं। यहाँ पे देख सकते हैं जो हाईएस्ट पैकेज है चौवालीस लाख का और यहाँ पे दो हज़ार बाईस के लिए जो हाईएस्ट पैकेज है वो साठ लाख का। एवरेज पैकेज जो इसका गया हुआ है वो छः लाख का। ये साउथ इंडिया का college है। साउथ इंडिया का college वैसे भी अच्छा होता है और इसके जो डायरेक्टर हैं, जो चेयरमैन हैं, जो सीईओ हैं, वो साउथ इंडिया के एक्टर लोग हैं।